जनता और बड़े नेताओं के बीच समर्थक और कार्यकर्ता एक मजबूत कड़ी का काम करते हैं। इस विधानसभा को लेकर कार्यकर्ताओं और समर्थकों का क्या कहना है, आज की रिपोर्ट इन्हीं सवालों का जवाब है, जिसे तैयार किया है हमारे संवाददाता दिनेश दसौंधी ने। तो आइए देखते हैं हमारी एक खास रिपोर्ट।
नमस्कार, मैं हूं दिनेश दसौंधी। एक बार फिर एक विशेष चर्चा के साथ आप लोगों के बीच हाजिर हूं। चुनाव कोई सा भी, उसमें समर्थक और कार्यकर्ता महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये वही शख्स होते हैं जो अपनी पार्टी, अपने प्रत्याशी और अपने नेता की बात को जनता के बीच सीधे ले जाते हैं, यानी सीधा सीधा इनका वोटरों से जुड़ा होता है। इस बार के विधानसभा चुनाव में कार्यकर्ता और समर्थक किन मुद्दों को लेकर जमीन पर जाएंगे और किन उपलब्धियों को वोटरों को गिनाएंगे, इन सभी सवालों का जवाब जानने का प्रयास करेंगे इस रिपोर्ट के माध्यम से। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ प्रस्तुत विचार प्रस्तुतकर्ता के स्वयं के अपनी राय है, जिससे चैनल को इत्तेफाक नहीं कर रखता है। हम किसी राजनीतिक दल, पार्टी, व्यक्ति, जाति, वर्ग और संगठन का समर्थन नहीं करते हैं और न ही किसी का विरोध करते हैं। यह चर्चा केवल एक विचार की अभिव्यक्ति मात्र है। तो आइए हम चर्चा की शुरुआत करते हैं इन शब्दों के साथ कि कभी कभी फलक पर बिठा देती है, कभी फलक पर बिठा देती है तो कभी जमी की धूल चटा देती है, कभी फलक पर बिठा देती है तो कभी जमी की धूल चटा देती है। ये ओट की ये ओट की ही तासीर है दोस्तों, ये ओट की ही तासीर है दोस्तों, नेताओं से न जाने क्या क्या करा देती है। तो आइए हम अपनी चर्चा की शुरुआत करते हैं।
आज हमारे साथ चर्चा में जुड़ रहे हैं राजेश पाटीदार जी, जो एक बड़े वोटर वर्ग से सीधे तरीके से जुड़े हुए हैं, यानी एक बड़ा बड़ी संख्या में जो वोटर वर्ग होता है वो सीधे तौर पर इनसे जुड़ा हुआ है। उनसे जानते हैं कि हमारे प्रश्नों पर उनका क्या सवाल है, क्या जवाब है। राजेश जी, सबसे पहले आपका स्वागत है।
जी
मध्यप्रदेश में चुनावी गहमा गहमी शुरू हो गई है, आप ज़मीन से जुड़े हुए हैं और लगभग ज़मीन के ऊपर वोटरों के बीच जाते आते रहते हैं। क्या स्थितियां रहेगी, क्या एक बार फिर से भाजपा अपना परचम पूरे प्रदेश में लहरा पाएगी?
बिल्कुल, उसमें कोई संदेह नहीं है। भाजपा फिर से एक बार परचम लहराएगी, डेढ़ सौ के ऊपर ही आएगी।
सबसे बड़ी बात होती है राजेश जी की चुनाव में ये क्या मुद्दे होंगे जिनको लेके आप ज़मीन पर जाएंगे, ऐसे कौन सी उपलब्धियां हैं जो आप गिनाना चाहेंगे?
उपलब्धियाँ शिवराज सरकार की बहुत सारी अनगिनत योजना है। इसमें फिलहाल अभी लाडली लक्ष्मी योजना, लाडली बहना योजना भी जो चालू करी है, ठीक है, इसका बहुत बेनिफिट मिलेगा। उस इसके अलावा भी और किसान उनके भी लिए वो जो चल रहा है, जो ब्याज माफ़ी चली तभी करा, बहुत सारे मतलब शिवराज जी के जो कार्यकाल है मतलब जनहितैषी है, जनहित में कार्य किए हैं।
इसके अलावा कांग्रेस कहती है कि उन्होंने किसानों के लिए बहुत कुछ किया, कर्ज माफी भी कर रही थी। आप कहते हैं कि आपने किसानों के लिए किया, वास्तविकता क्या है?
ये वास्तविकता है ना। मैं अगर पिछले चुनाव देखो तो उन्होंने कर्ज माफी घोषणा करी थी, है ना, तो उसमें कर्ज माफी में क्या पूरी तरह से कुछ हुआ नहीं, भ्रमित किया गया किसानों को, है ना, उसके कारण कुछ हुआ नहीं। अब अभी बता दें अगर खरगोन जिले कोई भी योजना बढ़ी उसमें तो कार्य भाजपा ने किसान सम्मान निधि है, बहुत सारे मतलब उनके भी अभी ब्याज माफ किया है उन्होंने, किसानों के लिए कृषि और की सारी सुविधाएं उपलब्ध है।
तो भाजपा ने किसानों के लिए क्या किया है? खरगोन विधानसभा की बात करें तो खरगोन विधानसभा में सबसे पहली पसंद आप किसे मानते हैं, कौन सा चेहरा मानते हैं?
सबसे पहला चेहरा और देखा जाए जनप्रिय लोक नेता तो बालकृष्ण पाटीदार जी है, क्योंकि उनसे जन आम जन सब जुड़े हैं, वो विकास सामाजिक हित में काम करते हैं, जन जन के वो है लाडले, कैसी वो जैसा भी कार्यकाल हो पद पे हो नहीं हो, जब भी वो करते रहे, अनुरोध करते रहे। जैसे अभी ये पानी सिंचाई योजना पर यानी इसमें प्रॉब्लम आई, अभी कोरोना काल गया उसमें उन्होंने मदद करी है। अभी जैसे दंगे पीड़ित दंगा हुआ था खरगोन दंगे में कोई गया था इनके, कोई नहीं गया, फिर उनके बीच में गए थे गरीब जो जिनका घर नुकसान हुआ है उनको सामग्री बांटी गई थी, दी गई थी।
अच्छा, बालकृष्ण पाटीदार की सबसे बड़ी उपलब्धि आप क्या मानते हैं? खरगोन विधानसभा के लिए सबसे बड़ी उपलब्धि क्या है?
सबसे बड़ी उपलब्धि है उनके साथ जुड़ा हुआ जन समुदाय, वही उनकी बड़ी उपलब्धि है, जो उनके साथ जुड़े हैं लोग जो कार्य कर रहे हैं निस्वार्थ भाव से, है ना, तो उनके साथ जन समुदाय पूरा जुड़ा हुआ है।
मतलब आप बालकृष्ण पाटीदार जी को पहली पसंद के रूप में देखते हैं।
हाँ,
मध्यप्रदेश में भी शिवराज सिंह जी का चेहरा है, इसके अलावा कोई चेहरा आप देखना चाहेंगे या शिवराज सिंह को ही पसंद करेंगे?
फिलहाल तो उनके कार्यकाल देखते हुए विगत चार सत्र हो गए उनको, नहीं तो कोई कार्यकाल अगर गलत होता तो एक साल या दो साल में सी एम बदल जाता है, लेकिन अभी उनके कार्यकाल इतना ज़्यादा है, योजना जन हितैषी रही है, जो कोई भी प्रॉब्लम सब तो एक विशेष वर्ग के लिए नहीं करा उन्होंने, पूरे सारे समुदाय सबके लिए करा है। तो वो भले ही उनको खाने
कांग्रेस कहती है कि शिवराज सिंह केवल घोषणाएं कर देते हैं, जमीन पर काम नहीं उतरते हैं।
अरे घोषणा कर देते, कहाँ कौन सी घोषणाएं कर देते? शिवराज सिंह घोषणा के अमल ये योजनाएं किन की चल रही है, ये चला रही क्या योजना है? संबल योजना है, ये अभी तक जो चालू करी वो बंद नहीं करी, और इन्होंने जो कुछ लालच दे के चालू करी तेरह महीना की इनकी गवर्नमेंट में सब बंद कर दी थी उन्होंने, है ना, वापस बंद कर दी थी उन्होंने। तो बंद करने के लिए हम योजना नहीं चलाते। आयुष्मान में कितने लोगों को फायदा हुआ है, करोड़ों लाखों लोगों उसमें लाभान्वित हुए।
एक बात और आती है कि खरगोन में भावी विधायक के रूप में कई चेहरे हैं, लगभग वर्चस्व की लड़ाई हो रही है और इस वर्चस्व की लड़ाई में कहीं ना कहीं गुटबाजी हो जाती है। क्या इस विधानसभा चुनाव में गुटबाजी का कुछ असर दिखेगा?
गुटबाजी तो कोई असर नहीं दिखेगा। गुटबाजी गुटबाजी तो हमेशा चलती है। पिछले विधानसभा चुनाव में देखा, वो जब भी गुटबाजी थी और दो चार तो जो हर पार्टी में रहते हैं चलते हैं, गुटबाजी का कोई असर नहीं होता। बाकी पिछले चुनाव जब हारे हम पिछला विधानसभा, तो सिर्फ वो गुटबाजी की वजह से नहीं हारे हैं, सिर्फ अपन वो कर्ज माफी में भ्रमित हुए थे किसान, किसान वर्ग से जो हमको वोट मिलना था वो माइनस हुए हैं, नहीं तो पूरी विजयी थी हमारी। और इसका गुटबाजी कोई मतलब नहीं है। इन वक्त जमीनी कार्यकर्ता सब एक होके करते हैं एंड टाइम।
भारतीय जनता पार्टी के महासचिव, राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय भी कह चुके कह चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी को भारतीय जनता पार्टी हरा देगी, मतलब गुटबाजी ही हरा देगी।
नहीं नहीं, इसका कोई और प्रभाव नहीं आएगा, है ना। वो तो गुटबाजी तो आज की नई नहीं है, इस बार की जो आएगी ये चुनाव में हर सत्र में होती है, कब से चलो चली आ रही।
मतलब आप हाँ,
बाकी पिछले विधानसभा देखे चारों सत्र निकाली, अपने लोकसभा क्षेत्र जीता है, गुटबाजी तो हर बाजी थी।
पिछली विधान पिछली विधानसभा चुनाव में तो भाजपा पिछली विधानसभा चुनाव में तो भाजपा छह की छह सीटें हार गई थी खरगोन की, इस बार क्या रहे,
इस बार सब छः की छः सीटें जीतेंगे, विश्वास है, पूर्ण विश्वास।
इतना विश्वास है? क्या नाम लिखते हैं आप?
डॉक्टर राजेश पाटीदार।
आगे की चर्चा के लिए हमारे साथ सालकराम मौर्य जी जुड़ रहे हैं। सालकराम जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
आप पहले ही पहली बार चर्चा में कह चुके हैं कि मध्यप्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी और कांग्रेस विजयी होगी, तो आप किन मुद्दों को जमीन पर लेकर जाएंगे जो कांग्रेस को विजयी दिलाएंगे? कौन से मुद्दे हैं जो कांग्रेस के लिए बड़ी उपलब्धि है?
हाँ देखो भाई साहब, ये पहले भी मैं बता चुका हूँ और पुनः आज बताना चाहूँगा कि सरकार बनाने के लिए और सरकार के लिए हम जो ज़मीनी हकीकत ऑर्डर के लिए मुद्दे लेके जाएंगे। आज हमारे वरिष्ठ नेता कमलनाथ जी ने घोषणा की है कि गैस, रसोई टंकी गैस घरेलू पाँच सौ रुपये में दी जाएगी, चाहे उसकी कीमत दो हज़ार हो पंद्रह सौ, लेकिन पाँच सौ में मिलेगी। दूसरी योजना यह है कि सौ यूनिट बिजली फ्री में दी जाएगी। अगर दो सौ यूनिट आते हैं तो वो हाफ, मतलब दो सौ माफ और दो सौ हाफ ये रहेगा। दूसरा, आज हमारे क्षेत्रीय विधायक माननीय रवि जोशी जी गांव-गांव जाके नारी सम्मान योजना का आ, नारी के लिए एक योजना जो निकली है उसमें नारी सम्मान योजना है और उसमें कोई प्रतिबंध नहीं है। प्रत्येक नारी को पंद्रह सौ रुपये अगर कांग्रेस की सरकार बनती है, हमारी सरकार बनती है तो पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे। गैस टंकी पाँच सौ रुपये में दी जाएगी, बिजली बिल माफ़ किए जाएंगे, दो सौ यूनिट आएगा तो हाफ किया जाएगा। ऐसी कई योजनाएं हमारे इधर हैं और <clears throat> बेरोजगारों के लिए भी योजनाएं तैयार की गई है। इसी प्रकार से हम पब्लिक के बीच में ये मुद्दे ले जाएंगे और वैसे भी लगातार क्षेत्रीय विधायक गांव-गांव जाके शिविर आयोजित किए जा रहे हैं और वहाँ पर सारी महिलाओं को, मतदाताओं को इकट्ठा करके उनके नारी सम्मान योजना के फॉर्म भर रहे हैं और उनको ऑनलाइन कर रहे हैं। ये अगर कभी हमारी कांग्रेस सरकार बनती है तो हम ये सभी चीज़ें उनको देंगे।
इस पर भारतीय जनता पार्टी कहती है कि केवल ये चुनावी वादे हैं और केवल चुनाव के लिए, चुनाव जीतने के लिए कांग्रेस ऐसा कर रही है। कमलनाथ जी चुनाव जीतने के लिए ऐसी ऐसी योजनाओं को ज़मीन पर लाने की कोशिश कर रहे हैं जो कभी ज़मीन पर नहीं उतर सकती।
नहीं, ऐसा कोई नहीं है। ये तो क्या है कि जब भी चुनावी एजेंडा तैयार होता है तो उसमें हर दल के लोग अपनी अपनी योजनाएं तैयार करते हैं। देखो, दो हज़ार आठ में भी बीजेपी सरकार ने दावे किए थे कि हम प्रत्येक परिवार में पचास हज़ार का कर्ज माफ़ करेंगे। एक पावती होगी तो एक का चार होगी, एक परिवार में चार भी होगी तो उनको भी पचास हज़ार का फायदा मिलेगा। लेकिन सिर्फ ये एक ढकोसला रहा, हवाबाजी की मामा ने, और किसी के भी खाते में कोई पचास हज़ार माफ़ नहीं हुआ।
कर्ज माफी का वादा तो कमलनाथ जी ने जी, जी ने भी किया था, तो क्या हुआ था उसका?
हाँ, कमलनाथ जी ने तो किया था और उसको मूर्त रूप में लाए भी थे। अब पूरा खाली डिब्बा बैठा था। सरकार जब गई, सत्ता परिवर्तन हुआ तो सरकार के पास कोई खजाने में एक रुपया भी नहीं था। लेकिन उन्होंने जो भी योजना की तो अपन कभी भी घर के जाएँ या चढ़ाव पे जाए तो पहली सीढ़ी से ऊपर चढ़ेंगे या डायरेक्ट तो तीसरी सीढ़ी पे चले जाएंगे। तो कमलनाथ जी ने कर्ज माफ़ी का वादा किया था, राहुल जी ने भी किया था, कर्ज माफ़ी का वादा किया, उन्होंने उस वादे को पूरा भी किया। उन्होंने स्टेप बाय स्टेप सारी बैंकों से जानकारियाँ ली गई किसानों की, किसको कितना कर्ज माफ़ है, किसका बाकी है, कितना जमा हुआ है, और उन्होंने कर्ज माफ़ करने के लिए पहली सीढ़ी से आगे चले थे। और लगभग मुझे लगता है कि साठ प्रतिशत किसानों का कर्ज माफ़ हो भी गया है। एक से पचास से एक लाख तक का कर्ज माफ़ हुआ था, डेढ़ और दो लाख वाले जो थे उनका भी होना था, लेकिन बीच में साजिश के तहत आ, कुछ दबाव प्रभाव देके हमारी सरकार को गिराया गया, खरीदी फरोख्त की गई और उनके ऊपर दबाव बना गया, जिससे कि कुछ लोग हमारे परिवार से टूटकर अन्य उसमें शामिल हो गए और इस प्रकार से कमलनाथ जी की सरकार गिर गई। और मात्र पंद्रह महीने ही मिले थे, उसमें भी इन्होंने इतना काम किया था।
एक बात और है कि पहले भारतीय जनता पार्टी एक हज़ार रुपये देती है महिलाओं को, अपना वोट बनाने की कोशिश करती है। दूसरी तरफ कमलनाथ जी कहते हैं पंद्रह सौ रुपये देंगे, अपनी तरफ करने का प्रयास करते हैं। क्या महिलाओं को, वोटरों को अपनी ओर आकर्षित करने की योजना है?
नहीं, ये महिलाओं को आकर्षित करने की नहीं है। ये तो जो बीजेपी सरकार ने जो फार्मूला बनाया है, एक हज़ार रुपये लाडली बहना योजना को देना है, और जो लाडली लक्ष्मी बालिका समृद्धि योजना वो भी मतलब आधार में लटकी हुई है। सिर्फ एक फगुस्ता है कि अब वो जब उसमें पाबंदी लगा दी है, बारहवीं पास हो उसके बाद में वो इक्कीस साल बाद शादी करे तो ये तो संभव ही नहीं होता है, तो ये मिलना नहीं है। लेकिन जो कांग्रेस ने फार्मूला बनाया है, कांग्रेस की कमलनाथ सरकार जो योजना निकाल रही है, ये महिलाओं को आकर्षित करने का नहीं है, महिलाओं को समृद्ध बनाने का है। पाँच सौ में टंकी भी देना, पंद्रह सौ रुपये उनके उत्थान के लिए भी देना, ताकि नारी सशक्त हो जाए।
पाँच सौ रुपये में टंकी देने का वादा आप करते हैं, क्या ज़मीन के ऊपर ये वादा उतर सकेगा? पाँच सौ रुपये में टंकी देना पॉसिबल हो सकेगा?
जरूर होगा। वो अगर टंकी ज़्यादा में भी बिकेगी, दो हज़ार में भी जाएगी, तो उसका भुगतान सरकार करेगी, लेकिन उपभोक्ता को पाँच सौ में ही दी जाएगी।
तलक राम जी, एक सबसे बड़ी बात आती है राजनीति में वर्चस्व, और वर्चस्व के लिए कई बार गुटबाजी हो जाती है। भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस, दोनों ही दलों में कहीं ना कहीं गुटबाजी जिले स्तर पर हो दिखती है। जब आप जमीन पर जाते हैं कार्यकर्ता के रूप में, तो इस तरह की गुटबाजी का उस पर क्या असर पड़ता है?
देखो, ये छोटी मोटी गुटबाजी तो सभी दलों में होती है और कभी किसी व्यक्ति विषय को लेके या कोई निजी स्वार्थ से गुटबाजी कर लेता है, लेकिन गुटबाजी सीमित समय के लिए रहती है। जब चुनावी माहौल होता है, चुनावी मुद्दे आते हैं, चुनाव की बातें आती है, तो सभी परिवार के लोग इकट्ठे हो जाते हैं, एक साथ मिलकर चुनाव लड़ते हैं और चुनाव के लिए रणनीति भी बनाते हैं। गुटबाजी पे कोई असर नहीं पड़ता है। और हम चाहते हैं कि हमारे इधर तो वैसा नहीं होता है, फिर भी हम पूरा दावा करते हैं कि हमारे पिछले बार की जो छः की छः विधानसभा सीटें जीती है, इस बार भी हम छः सीटें जीतेंगे। प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी और कमलनाथ जी के नेतृत्व में सरकार का मुखिया संचालन के रूप में कमलनाथ जी को आगे लाएंगे।
क्या नाम है आपका?
सालग्राम मौर्य।
तो ये थी आज की हमारी विशेष रिपोर्ट, जिसमें हमने समर्थकों और कार्यकर्ताओं से जानने की कोशिश की कि वे किन मुद्दों के साथ जमीन पर जाएंगे। सबसे बड़ी बात ये होती है कि कार्यकर्ता और समर्थक ही जमीन पर जाकर वोटरों को आकर्षित करते हैं और वोटरों को अपनी पार्टी, अपने प्रत्याशी और अपने नेता की बात बताते हैं। इन बातों को हमने जानने का प्रयास किया। आज की विशेष रिपोर्ट में इतना ही। आगे फिर ऐसी एक रिपोर्ट के साथ फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। कैमरा पर्सन दुर्गेश कुमार के साथ Dinesh Dasondi, S W twenty four ऊन।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।